Kaise hain aap Sab? आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो में। मॉर्निंग की फ्रेश वीडियो के अंदर बात करेंगे मार्केट की करंट सिचुएशन के बारे में और बात करेंगे क्या अपडेट्स आ रही हैं, क्या इंपॉर्टेंट अपडेट हैं, सभी अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और crypto market देखोगे तो आज crypto market भी अच्छा है और जैसा कि लग भी रहा था कि bitcoin ऊपर जा सकता है और bitcoin ऊपर आया भी है, सोलह हज़ार पाँच सौ छः सौ पे आ चुका है, है ना। पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे कल लेवल चल रहे थे। तो शॉर्ट वालों की जो बैंड है वो मार्केट ने बजा दी, है ना, जिन्होंने शॉर्ट के कॉल ले रखे थे कि भैया bitcoin अब सीधा नीचे जाएगा, नहीं, ऐसा कभी नहीं होता है। आप देखना मार्केट में हमेशा आप नोटिस करना मार्केट को, मार्केट ऊपर जाके सीधा नीचे आता है ना। हम, हम उन्नीस हज़ार से पंद्रह हज़ार पे नहीं आए, हम इक्कीस हज़ार पे गए पहले, वहाँ से पंद्रह हज़ार पे आए, चाहे रीज़न जो भी रहा हो। लेकिन मार्केट जब ऊपर जाता है ना, और ये मैं इसको कहूँगा टेम्परेरी पंप, ये एक टेम्परेरी पंप है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, है ना। तो इस पंप के झांसे में आपको नहीं आना है, इस पंप के जाल में आपको नहीं फंसना है। अगर प्रॉफिट हो रहा है, ट्रेड ले रखी है तो प्रॉफिट बुक करो, ठीक है। हो सकता है bitcoin सत्रह भी टच कर ले, लेकिन कभी भी मार्केट जो है नीचे फॉल हो सकती है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं, Genesis का आप देख रहे हो, वो भी दिवालिया हो गई तो फिर एक बैड न्यूज़ आ जाएगी। तो बैड न्यूज़ तो बिल्कुल तैयार पड़ी है, एक बार मार्केट में आ गई और हावी हो गई तो मार्केट सीधा नीचे। अगर आप देखो eight hundred and twenty two billion dollar का मार्केट कैप है, four point two percent globally market ऊपर गया है लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में, सोलह हज़ार पाँच सौ पे आ गया bitcoin. अगर हम bitcoin का हाई लो देख लें तो यहाँ पे सोलह हज़ार पाँच सौ का ही अपना अभी ऑल टाइम हाई चल रहा है, मतलब ट्वेंटी फोर आवर का जो हाई है उस टाइम इस टाइम पे चल रहा है। और सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे bitcoin है और फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का bitcoin का लो है लास्ट ट्वेंटी फोर आवर का। फोर परसेंट bitcoin के प्राइस ऊपर आए हैं और bitcoin के साथ साथ बहुत सारे कॉइन्स के पंप भी देखने को मिल रहे हैं और वो भी टेम्परेरी पंप हो सकते हैं, है ना। और अगर आप यहाँ पे देखोगे, इसके अलावा अगर हम इथीरियम की बात करते हैं, ग्यारह सौ पैंसठ पे आ चुका है, एक हज़ार सत्तर, एक हज़ार साठ तक जो है प्राइस चले गए थे इथीरियम के। पाँच परसेंट इथीरियम भी ऊपर है। B N B two seventy three पे आ चुका है, two fifty eight, two fifty nine की रेंज में चल रहा था। तो पाँच से लेके दस परसेंट जो है ऑल्ट कॉइन पे भी हमको तेज़ी देखने को मिल रही है। डॉज कॉइन आठ परसेंट, पॉलीगॉन मैटिक सेवन परसेंट, क्योंकि वेल्स भी पीछे पड़ी हुई हैं पॉलीगॉन मैटिक के, और आपको पता है फिर से वेल्स ने यहाँ पे बाय किया कल। इसके अलावा जिसकी हम पावर की बात कह रहे थे, जो हमको आता हुआ दिख सकता है टॉप टेन में, वो टॉप ट्वेल्व पे आ चुका है। मतलब अगर आप देखो बिल्कुल चीज़ें सारी ट्रैक पे चल रही हैं। जो पिछले कुछ सालों में टॉप टेन में रहा करता था litecoin, वो आज 81 डॉलर पे आ चुका है और 29% प्राइस ऊपर जा चुके हैं। तो जिन लोगों ने litecoin में अच्छी एंट्री बनाई होगी पचास बावन के डॉलर के करीब, तो अच्छे लेवल्स आज आ चुके हैं। ज़्यादा अच्छे तो नहीं है, ठीक है, पंप ज़रूर है क्योंकि 81 डॉलर पे आ चुका है। और सबसे बड़ी बात, टॉप टेन से बाहर हो गया था, वापस टॉप टेन में आने की तैयारी litecoin कर रहा है। और अगर आप देखो बारह नंबर पे litecoin आ चुका है, बारह नंबर पे पोलका डॉट ग्यारह पे चल रही है पॉलीगॉन मैटिक। ये दो कॉइन नए मार्केट में आप देखो इनकी रैंक पीछे चलती थी, सत्रह अठारह पे पॉलीगॉन चलता था, बीस से ऊपर litecoin चलता था। और जैसे कि हम आपके साथ डिस्कस भी किया, जिस तरह से टॉप टेन से बाहर निकले हैं कॉइन, कार्डेनो और रिप्पल भी हो सकते हैं अगले, और ये निकलेंगे तो पीछे वाले जो कॉइन्स हैं वो आगे आएंगे जिनमें पोटेंशियल है। और वो सारी चीज़ें मार्केट में हो रही हैं, जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था, जैसा हमने आपके साथ शेयर किया था, वो सब चीज़ें हो रही हैं, है ना। litecoin भी बारह नंबर पे आ गया। और जिन कॉइन में मुझे पोटेंशियल दिख रहा है, आप देखो चौदह नंबर पे shiba inu है, shiba inu बना हुआ है स्टेबल। इसके अलावा जो पीछे के कॉइन्स की अगर मैं बात करूँ, एक चेन लिंक में भी पोटेंशियल है कि आने वाले टाइम में आपको ऊपर आती हुई दिखे, कॉस्मोस में भी पोटेंशियल है, है ना। तो बिल्कुल जिनमें पोटेंशियल है भैया वो आगे आएंगे ही आएंगे, है ना। इसके अलावा फाइल कॉइन में भी पोटेंशियल है बहुत, अभी नीचे चल रहा है फोर पॉइंट फोर डॉलर। और नियर प्रोटोकॉल, ये कॉइन्स भी ऐसे कॉइन्स हैं जो आपको आने वाले टाइम में अच्छा पोटेंशियल दिखाएंगे। इसलिए कह रहे थे कि भैया कॉइन्स पे फोकस करना पड़ेगा, उन कॉइन्स को चुन चुन के ढूंढना पड़ेगा, चुन चुन के निकालना पड़ेगा जिनके अंदर पोटेंशियल है, जिनके अंदर पोटेंशियल दिखता है। अगर आपने पोटेंशियल ढूंढ लिया उस कॉइन का तो डेफिनेटली इतने गजब के प्रॉफिट आप बनाओगे मार्केट से, आप खुद इमेजिन नहीं कर सकते। इसीलिए बोलते हैं रिसर्च और सीखते रहना बहुत ज़रूरी है। बाकी हम हैं, सारी अपडेट आप तक पहुंचती रहती हैं। अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना, ठीक है। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं होगा। तो बारह नंबर पे जी बड़ा फेरबदल litecoin आ चुका है अब मार्केट के अंदर। जो आगे थे वो पीछे हो रहे हैं, जो पीछे थे वो ऊपर आ रहे हैं, ये मार्केट के अंदर हो रहा है। तो सबसे पहले अगर हम Twitter पे आए तो यहाँ पे आपको सी आर सेवन देखने को मिलेगा, live free mint. C R seven है क्रिस्टियानो रोनाल्डो एन एफ टी जो Binance पे जो है आया है। ये यहाँ पे आपको जो है लाइव फ्री मिंट ट्रेंड होता हुआ दिख जाएगा, live C R C R seven free N F T. तो कितना क्रेज़ है एन एफ टी का, और सबसे बड़ी चीज़ क्रिस्टियानो रोनाल्डो के एन एफ टी का कितना क्रेज़ है आप खुद देख सकते हो। इसके अलावा litecoin भी आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, और litecoin की पावर हम देख भी रहे हैं मार्केट के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है Bitget crypto exchange की तरफ से। Bitget crypto exchange to increase staff by fifty percent and register in तो बहुत सारी एक्सचेंजेस अगर आप देखोगे यहाँ पे बियर रन में क्या कर रही हैं, अपनी स्टाफ को कम कर रही हैं, अपनी वर्क वर्क फोर्स को कम कर रही हैं। अभी Binance का एक अपडेट आया था कि वो अपनी वर्क फोर्स को लगातार बढ़ा रहे हैं। Binance यहाँ पे अपनी वर्क फोर्स कम नहीं कर रहा, बल्कि हायरिंग और ज़्यादा कर रहा है और इस साल के एंड तक 8000 एम्प्लॉयज़ हो जाएंगे Binance के। और अगर आप देखो Bitget भी इस लिस्ट में शामिल हो गई है, बहुत सारी एक्सचेंजेस कम कर रही हैं, लेकिन to satisfy demand and promote company growth the exchange has also amended its recruitment plan with a new target of 1200 staff by the quarter of 2023, an increase of another 50% from its current size. तो Bitget जो है 2023 की शुरुआत में यहाँ पे हायरिंग करेगी 1200 लोगों की, 1200 स्टाफ और यहाँ पे बढ़ जाएगा, है ना, और an increase of another 50% from its current size. तो बिट Bitget भी काफ़ी ज़बरदस्त वाली जो हायरिंग है वो करने वाली है नए साल की शुरुआत में 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में। देखो अभी मार्केट FTX से उभरा भी नहीं था, FTX ने जो कुछ भी हुआ है मार्केट के अंदर अभी तक चीज़ें ठीक भी नहीं हुई हैं और यहाँ पे Genesis का खतरा और मंडरा रहा है। Genesis की बात करना बहुत ज़रूरी है। Ten billion dollar earthquake might soon cause a BTC and Ethereum price disorder. मतलब अगर आप यहाँ पे देखोगे पूरी क्या है, the entire crypto market and specially bitcoin have been badly affected by unexpected collapse of the FTX crypto exchange. FTX की वजह से bitcoin और पूरा crypto market पे इफेक्ट पड़ा, लेकिन अगर आप देखो there are there are now fear that the ten billion dollar crypto and bitcoin giant जो Genesis है, Genesis भी अब यहाँ पे जो है कभी भी दिवालिया हो सकती है। अभी तो वो मना कर रही है कि अभी कोई प्लान नहीं है, लेकिन जो digital currency group might be having serious troubles और this come after its top lender Genesis got forced to put a hold on withdrawals. जब भी कोई दिवालिया होने की कगार पे चलता है ना, तो सबसे पहले होता है विड्रॉल्स को बंद करना, विड्रॉल्स को होल्ड करना। ये एक ऐसी चीज़ हो गई है मार्केट के अंदर, जब कोई एक्सचेंज यहाँ पे या कोई crypto फर्म विड्रॉल्स को बंद करती है तो भैया फिर तो ऐसे हो जाता है जैसे मार्केट में क्या हो गया। और बिल्कुल बात ज़रूरी है क्योंकि अगर ऐसी चीज़ें होंगी तो मार्केट के लिए अच्छी नहीं है। अब देखते हैं Genesis का क्या होता है। और Genesis which is one of the biggest crypto lending platform है ये, और अब ये दिवालिया हुई तो इसका इम्पैक्ट भी मार्केट पे पड़ेगा, ठीक है। तो बिल्कुल litecoin की अगर हम बात करें, क्या ही तारीफ़ करें इस कॉइन की। इस कॉइन ने बिल्कुल मार्केट में ये बहुत पुरानी करेंसी है, बहुत टाइम से मार्केट के अंदर है, बहुत जगह ये पेमेंट के लिए एक्सेप्ट होता है, ठीक है। तो एक फंडामेंटल एक स्ट्रॉन्ग कॉइन है। आज से कुछ टाइम पीछे चलें तो टॉप टेन की करेंसी रहा करती थी, लेकिन इस पंप के साथ आज ये बारह नंबर पे आ चुका है। ट्वेल्व नंबर की रैंक जो है हासिल कर ली है यहाँ पे फिर से litecoin ने। और अगर आप देखो फोर्टी सेवन डॉलर तक ये चला गया था। FTX का क्रैश हुआ, FTX से मार्केट क्रैश हुआ तो फोर्टी सेवन डॉलर तक इसके लेवल चले गए थे। अगर आप देखो यहाँ पे, हम पहुंच गए थे ऊपर यहाँ पे 60 के करीब, और लेकिन फिर से 47 पे गया और फिर से क्या रिकवरी दिखाई है। जिन लोगों ने 47 पे litecoin को ख़रीदा आज पूरा पूरा पैसा डबल कर दिया litecoin ने। क्यों? 47 से 83 पे तो आ ही चुका है, है ना, डबल होने की कगार पे चल रहा है। तो काफ़ी अच्छी पावर भी दिखाई और 12 नंबर की रैंक भी जो है हासिल की है litecoin ने। और पिछले अगर आप देखो 30 दिन के अंदर 52% उछल चुका है, पंप कर चुका है litecoin पिछले 7 दिन में 36%। तो काफ़ी शानदार नंबर कहेंगे हम litecoin के लिए। और क्या आपके पास litecoin है? आ, है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अगर आपके पास है तो आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो अभी FTX आपको पता है रिसेंटली जो है दिवालिया हुई और मार्केट में क्या हो गया। अब बिटमेक्स के जो सीईओ हैं, फाउंडर हैं Arthur Hayes, predict bitcoin to crash till ten thousand dollar. और Arthur Hayes the ex CEO of BitMEX believe that bitcoin could crash to ten thousand dollar if Genesis goes bankrupt. अगर Genesis भी दिवालिया हो गई तो भैया एक नेगेटिव इम्पैक्ट तो मार्केट पे देखने को मिलेगा। और आर्थर हाइस ये कह रहे हैं कि अगर Genesis दिवालिया हो गई, जो crypto firm Genesis warns of possible bankruptcy without funding, तो कोई पैसा ही नहीं है जिससे वो सर्वाइव कर सके। अगर ये हो गई तो bitcoin आ जाएगा टेन थाउजेंड डॉलर पे, ये कहना है आर्थर हाइस का। नेक्स्ट अपडेट shiba inu को लेके काफ़ी बड़ी अपडेट है। अगर आप ये पोल देखोगे शायतोशी कुसामा का, ये पोल बहुत कुछ बता रहा है। इसके अंदर अगर आप देखो यहाँ पे shiba inu अब काम करेगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ। ये एक बहुत बड़ी बात है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जहाँ तक नाम आता है। Shib army, I need a quick vote. We have been kindly invited to work with the World Economic Forum as it pertains to their MV global policy. मतलब मेटावर्स को लेके जो है, ग्लोबल पॉलिसी को लेके यहाँ पे जो है shiba inu काम करेगा। Would love to know what you all think because it's not our decision but yours. तो यहाँ पे पोल में यहाँ पे पूछा है yes work with WEF, मतलब World Economic Forum on MV, no do not work with World Economic Forum. तो इस पोल के अंदर हम देख लेते हैं कितने ज़्यादा वोट मिले हैं। तो बिल्कुल सब चाहते हैं कि shiba inu काम करे यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ, मेटावर्स की जो पॉलिसी है उसको लेके, ग्लोबल पॉलिसी को लेके। तो बहुत बड़ी बात है यार, shiba inu का नाम अगर यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में जुड़ रहा है तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही बड़ी बात है, है ना, बहुत ज़्यादा बड़ी बात कहूँगा। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं इस अपडेट को लेके, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट अपडेट आते हैं हम Binance CZ के यहाँ पे ट्वीट के ऊपर, visited two new countries in the last three days. पिछले तीन दिन के अंदर Binance CZ दो नई कंट्रीज़ में विजिट होके आए हैं, मतलब विजिट करके आए हैं, और कह रहे हैं कि एडॉप्शन हैज़ नॉट स्टॉप, तो एडॉप्शन अभी तक नहीं रुका है, ना ही रुकने वाला है cryptocurrency का। जब तक Binance ईजी है तब तक Binance एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है एडॉप्शन में, है ना। नीचे अगर आप देखो डॉज कॉइन के फाउंडर पूछते हैं did you adopt a dog, मतलब डॉज कॉइन को लेके इशारा यहाँ पे एक तरह से, है ना। आपको पता है कर्व फाइनेंस का बहुत अच्छा पंप आ रहा है, है ना, और 8 मिलियन CRV जो हैं जिनकी वैल्यू 5.4 मिलियन डॉलर की है, अगर आप देखो ट्रांसफ़र हुए हैं from unknown wallet to Aave, है ना। 8.6 million CRV transferred from unknown wallet to Aave, जिसकी वैल्यू 5.4 मिलियन डॉलर की है। और कहीं ना कहीं वेल्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है CRV के पंप के अंदर, है ना। तो यही वीडियो आज की इस वीडियो में यही अपडेट थी, ठीक है। आगे जो अपडेट रहेंगी आपको मिलती रहेंगी। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक है, वहाँ भी आप ज्वाइन ज़रूर कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।